हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का rekha ki duniya में। और मैं अभी वॉइस ओवर कर रही हूँ तो ध्रुव मुझे हमेशा की तरह बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है और आज तो पूरा दिन हो गया है, सोया नहीं है। तो जी मैं अभी सुबह का टाइम हो रहा है, मैं नहा के आ गई हूँ अभी पूजा करने के लिए। और कुछ सब्सक्राइबर मेरी कह रही थी कि आप सोमवार के दिन बाल मत धोया कीजिए, आपका व्रत रहता है तो। और सोमवार व्रत में मैं भी नहीं धोती थी बाल, लेकिन आप सबके कहने पे ही मैं बाल धोना फिर से शुरू की थी। लेकिन अभी कुछ सब्सक्राइबर जो नई जुड़ी हैं ना, उन्होंने मुझे बताया कि आप बाल मत धोया कीजिए, क्योंकि सोमवार के व्रत में बाल नहीं धोने चाहिए, मुझे भी ऐसे ही पता था। तो अभी मैं थोड़ा सा रूटीन चेंज कर दी हूँ अपना हेयर केयर का, और मेरा हेयर केयर रूटीन पहले से ही आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, जाके ज़रूर वॉच करना। तो जी सुबह का टाइम है, घर के सारे काम हो चुके हैं और आज आपके साथ शेयर करूँगी मैं बहुत ही मज़ेदार सी सिंपल तरीके से इमरती की रेसिपी। तो सबसे पहले कर लेते हैं सुबह की पूजा, और अभी बस सुबह का टाइम है तो पूजा करनी ज़रूरी है। और मेरे ब्लॉग की शुरुआत ज़्यादातर पूजा से ही होती है, क्योंकि कुछ लोग पूजा को लेके काफ़ी निगेटिव कमेंट करते हैं कि जो पूजा पाठ का सिस्टम है वो मतलब लोगों के सामने नहीं शो करना चाहिए। तो मेरा ऐसा मानना नहीं है, पूजा मेरी दिन की शुरुआत का सबसे अहम हिस्सा है, तो इसीलिए मैं यहीं से अपने वीडियो की शुरुआत करती हूँ। और आज ना मैंने सुबह उठते ही दाल चढ़ा दी थी, तो दाल मैं मूंग की और मसूर की दाल बना रही थी। तो देखिए दाल तो पक गई थी, तो बस इसे अभी तड़का लगाने जा रही हूँ, क्योंकि मुझे बनानी है आज मिठाई की रेसिपी किचन में, तो इसीलिए मैं पहले दाल बना के रख दूँगी। और इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है ना, तो फिर मुझे खाना बनाने में और ज़्यादा लेट हो जाती, और मैं इसीलिए जल्दी जल्दी कर रही हूँ ताकि ध्रुव ना उठे और उसके उठने से पहले पहले जो रेसिपी है वो मैं बना लूँ मिठाई की। और ध्रुव को हमारे यहाँ sweets इतना ज़्यादा पसंद है कि पूछिए मत, आए दिन मुझे कुछ ना कुछ उसके लिए बनाना पड़ता है, नहीं तो बाहर से लाने की ज़िद करता है लड्डू की और गुलाब जामुन वगैरह। लड्डू ही कह पाता है, बूंदी कह लेता है और लड्डू, बाकी तो कुछ नहीं माँगता है, और ज़्यादातर jalebi भी माँगता है। तो मैंने ना ये रात को दाल भिगो के रख दी थी, उड़द की दाल है ये। और आप अगर jalebi बनाने मतलब इमरती बनाने के लिए दाल भिगो रहे हैं ना, तो आप दिन में भिगोइएगा, सुबह में और शाम में बनाइए, मतलब पाँच चार पाँच घंटे आप इसे दिन में भिगो दीजिए। फुल नाइट भिगोने से क्या होता है ना, इसमें हल्की सी स्मेल आ जाती है, बट मैंने इसको कई बार अच्छे से धोया है और जो इसकी स्मेल है ना वो लगभग लगभग निकल गई है। बट मुझे इस तरह से नहीं पता था मतलब इसमें स्मेल आएगी, लेकिन स्मेल तो इसमें बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। मैंने कई बार इसको धो लिया था, तो मैंने इसको धो के और मिक्सी जार में डाल दिया है। उधर तड़का बन रहा है दाल का, और ये मैंने ले लिया है, देखिए एक चौथाई कप पानी है और ये मैं इसमें डालूँगी। ज़्यादा पानी की इसमें ज़रूरत नहीं है, नॉर्मली आप एक कप पानी भी डाल सकते हैं। ज़्यादा अगर जैसे आपको बैटर लग रहा है कि पतला है तो आ, उसके लिए आपको क्या मिलाना है वो मैं बताऊंगी आपको आगे ब्लॉग में।
तो सबसे पहले जी दाल को तड़का लग चुका है यहाँ पे, हींग, ज़ीरा और प्याज, लहसुन का। आज हरी मिर्च बिल्कुल ख़त्म हो गई है और लगभग दो दिन से हो रखी है ख़त्म। अभी जाने का टाइम ही नहीं मिल रहा है हस्बैंड का सब्ज़ी के लिए। तो सबसे पहले मैं दाल पीस लेती हूँ और दाल को देखिए किस तरह से पीसना है वो भी मैं आपको बता दे रही हूँ। और मिक्सी को ना बिल्कुल कंटिन्यू नहीं चलाना है मतलब इसको रोक रोक के पीसना है। इससे क्या होगा, जो दाल नीचे बैठ जाती है ना वो ऊपर उठेगी और पिसती रहेगी। और देखिए बिल्कुल बारीक सा पेस्ट मैंने इसका बना लिया है। इसका बिल्कुल भी आपको दरदरा पेस्ट नहीं बनाना है, बिल्कुल प्योर बारीक बनाना है। और उधर मैंने रख दिया चाशनी बनने के लिए पानी। तो चाशनी बनने के लिए ना मैंने एक गिलास पानी लिया है, नॉर्मली जो किचन का गिलास होता है, और उसी में मैंने एक कटोरी भर के चीनी डाल दी है। और आप जितना चीनी ले रहे हैं उतना पानी भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने डाल दी है दो इलायची, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। उसके बाद जो मैंने jalebi बनाने के लिए बैटर पीसा है दाल का, उसमें डाल दिया है फूड कलर और इसको आप फेंटेंगे। सारी जो मेहनत है ना वो इस बैटर को फेंटने के अंदर ही है। जितना ज़्यादा आप इसको फेंटेंगे आपकी इमरती उतनी परफेक्ट बनेगी, एकदम बहुत ही फ्लफ़ी बनेगी और इतनी juicy बनेगी कि पूछिए मत। तो सबसे पहले मुझे थोड़ा सा इसमें फूड कलर कम लग रहा था तो मैंने और डाल दिया है। और ये फूड कलर अजंता का है, आपको किसी भी दुकान शॉप पे ही मिल जाता है आसानी से। खाने वाला कलर है जो हम कचड़ी पापड़ में डालते हैं ना, वही वाला कलर है ये। और आपके पास अगर कलर नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। और इधर जो चाशनी है वो धीमी धीमी आंच पे पक रही है और इस चाशनी को इतना पकाना है कि ये अच्छे से थिक हो जाए, मतलब गाढ़ी हो जाए। एक तार या दो तार की परवाह नहीं करनी है, बस ये गाढ़ी हो जाए अच्छे से, इतनी हमें इसे पकने देना है। और बैटर को फेंटने में सच में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, मुझे नहीं पता था, मैं पहली बार ये रेसिपी ट्राई कर रही हूँ और पहली बार में ही ना ये बहुत परफेक्ट बन गई थी। वैसे ये जो रेसिपी होती है ना, इनके लिए आपको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस चाहिए होता है तभी ये रेसिपी बन पाती हैं, लेकिन मैंने एक बार में ही ये रेसिपी परफेक्ट बनाई है और ये मेरे लिए काफ़ी काफ़ी अच्छा रहा। और देखिए मैं अभी ना पानी में डाल के इसे थोड़ा सा चेक करूँगी तो ये पानी में अभी थोड़ा डूब रहा है, इसको डूबना नहीं है, मतलब पूरा तैर जाए ना तो तब हम मानेंगे कि जो हमारा बैटर है वो परफेक्ट है। तो तब तक देखिए ध्रुव उठ गए थे, मैं बैटर को फेंट के रख आई थी और मैं आ गई थी ध्रुव के लिए दूध लेकर। तो हस्बैंड और दोनों ये उठ गए हैं, तो मैंने भी अपना शेक ले लिया था सुबह का। नाश्ता वगैरह भी नहीं कर सकते थे क्योंकि ये अभी नहाए नहीं थे दोनों, तो मैंने शेक बना लिया था अपना प्रोटीन जो होता है, बस उसी के साथ ही नाश्ता मेरा हो गया था।
और इधर जो चाशनी है वो बन के तैयार हो गई है। तो देखिए बिल्कुल गाढ़ी चाशनी बन गई है, एकदम चिपचिपी हो रही है ये। तो इसको हम साइड में रखेंगे। और मैंने ले लिया है यहाँ पे दूध का पैकेट। आप दूध का पैकेट, कोई भी जो सॉफ्ट पिन्नी होती है ना, उस तरह का दूध का पैकेट सबसे ज़्यादा परफेक्ट रहता है। अगर ये नहीं है आपके पास तो आप पाइपिंग बैग ले सकते हैं। जिस तरह से हम मेहंदी की कोन बनाते हैं ना, उसी तरह से इसको काट लेना है। और जो आ, मतलब चोंच वाला हिस्सा है उसको पहले नहीं काटिएगा, बाद में काटेंगे। पहले हम इसके अंदर बैटर डालेंगे। उधर मैंने रख दी है कढ़ाई और आप इसको ना थाली में भी बना सकते हो। तो मेरे पास इस तरह की कढ़ाई है, इसीलिए मैं बना रही हूँ। अगर आपके पास चौड़ी कढ़ाई नहीं है ना, तो आप नॉर्मली जो घर की थाली होती है किचन में, उस तरह का बर्तन भी आप इसे ले सकते हो। और बिल्कुल स्लो फ्लेम में ऑयल को गर्म करना है, बिल्कुल भी तेज़ ऑयल नहीं होना चाहिए आपका। और जो बैटर है उसको मैंने देखिए चम्मच की मदद से गिलास में उसको डाल दिया है इसमें पाइपिंग बैग में। और ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा ही डालेंगे। तो दो चम्मच लगभग मैंने डाल दिया है। और अब मैं इसको कट करूँगी। तो आप देखिए अपने अकॉर्डिंग इसको कट कर सकते हैं। और एक बार मैं इस पर इसका एक्सपेरिमेंट करके देखूँगी अलग से कढ़ाई में डालने से पहले। तो परफेक्ट ये निकल रही है, बहुत ही बढ़िया बन रही है। और मैंने सोचा नहीं था कि इमरती बनाना इतना ज़्यादा आसान है। सच में jalebi तो मैंने आज तक बनाई नहीं है और इमरती सोचिए पहली बार में मैं इमरती बना रही हूँ, तो ये सोचने वाली बात है। बहुत ही बढ़िया बन रही थी। और जो मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं ना, वो बिल्कुल सही कहते हैं कि मेरे अंदर अगर वीडियो के अंदर कुछ हुनर है तो वो है सिर्फ कुकिंग का। तो हाँ, कुकिंग करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और जब कोई नई चीज़ मुझसे आ जाती है ना, तो मुझे और ज़्यादा खुशी होती है उसको बनाने में भी और खिलाने में भी और खाने में भी। तो यहाँ जो इमरती की इमरती है ना, वो धीमी धीमी आंच पे मैं पका रही हूँ। और इसको पकाने में ना लगभग लगभग मुझे दस मिनट लग गए थे, मतलब धीमी आंच पे करारा करने में। और इमरती कैसे परफेक्ट पक गई है ये आपको कैसे पता करना है, आपको ना इसे थोड़ा सा दबा के देखना है चिमटे से या किसी चीज़ से। अगर ये दब रही है तो मान लीजिए अभी इसको और पकने की ज़रूरत है। अगर नहीं दब रही है, एकदम कड़कड़ी हो गई है, तो ये परफेक्ट है चाशनी में जाने के लिए। तो इसीलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें करारी कर रही हूँ धीमी धीमी आंच पे। और अभी मैं इसको पकने दूँगी तो दोनों को, चारों को मतलब एक साथ पकाऊंगी। देखिए तो जो दो मैंने पहले बनाई थी ना, उनको मैं पहले निकाल दूँगी और जो बाद में डाली है उनको मैं बाद में निकालूंगी। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ रहा है। और रही बात डिज़ाइनिंग की, तो डिज़ाइनिंग का सारा जो खेल है ना, वो आपकी ड्राइंग पे मैटर करता है। आप कितना अच्छा आपका ड्राइंग है उतना बढ़िया इमरती बनेगी। और फिर देखिए हम जो है ना इस तरह की चीज़ें पहली बार अपने किचन में बनाते हैं ना, तो थोड़ी बहुत तो डिज़ाइनिंग में गड़बड़ी होती होती है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये गलत है। बहुत ही परफेक्ट बनी है, एकदम बिल्कुल जैसे मैं सोची थी बिल्कुल वैसी बनी है। और देखिए चाशनी में डालते ही ये juicy हो जा रही है, एकदम कड़ी हो जा रही है और कढ़ाई से निकालते ही तुरंत ही आपको चाशनी में डाल देनी है। अगर आप थोड़ा सा भी वेट कराओगे तो जो आपकी imarti jalebi जो भी आप बना रहे हो ना, वो बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी, खाने में बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। और ध्रुव को पहुँच गई थी खुशबू तो बस आ गए हैं देखते हुए, सूंघते हुए कि मम्मी क्या बना रही हैं। तो किचन से बहुत बढ़िया खुशबू आ रही थी आज मेरे, क्योंकि ये दाल की होती है ना तो जब दाल फ्राई होती है तो कितनी बढ़िया खुशबू आती है जब दाल वड़े बनते हैं तो। तो बस वैसे ही खुशबू ध्रुव को पहुँच गई थी और कटोरी में लेकर चले गए हैं। लेकिन मैंने पहले थोड़ा सा ना कान्हा जी को भोग लगा दिया था ध्रुव को देने से पहले ही। और बस अभी मैं निश्चिंत हो गई हूँ, ध्रुव चाहे मर्ज़ी जितना खाएगा, मुझे कोई टेंशन नहीं है। ये दाल की हैं, एकदम बहुत ही हेल्दी हैं, बच्चों के लिए बहुत बढ़िया है। तो मैं देखिए ज़्यादा चाशनी में नहीं भिगो रही हूँ ताकि ये ज़्यादा मीठी ना हो मतलब कम मीठी रहें, क्योंकि ध्रुव के लिए ज़्यादा मीठा ठीक नहीं है। और हाँ एक चीज़ स्किप हो गई है, मैं आपको बता नहीं पाई थी, मैंने इसमें ना थोड़ा सा नमक भी डाला है चुटकी भर। इससे क्या होगा ना, मीठे में थोड़ा सा नमक डाल दो तो टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। और ध्रुव एक खा चुके हैं, दूसरी लेने के लिए आए हैं। तो मैं कह रही थी, बेटा अभी थोड़ी देर के बाद खा लेना, पहले व्यूअर्स को दिखा देंगे हम प्लेट में रख के ना, उसके बाद खाना। लेकिन नहीं, बच्चे कहाँ मानते हैं। तो देखिए फाइनली सारी बन गई थी और इतना आसान है इसे बनाना। अगर कोई भी झंझट आपको लग रहा है ना बनाने में तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कौन कौन ये रेसिपी ट्राई करने वाले हो। बहुत ही बढ़िया है और इतनी juicy बन के तैयार हुई है ना, बहुत ही बढ़िया, एकदम halwai jesi. तो पहली बार में ही इमरती एकदम परफेक्ट बनेगी आपकी, अगर आप इस तरह से इमरती बनाओगे तो। तो पहले मैंने ये थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके देखा है, बट बहुत बढ़िया बनी थी। तो जी कैसी लगी है मेरी इमरती की रेसिपी आप सभी को मुझे ज़रूर बताना कमेंट में, और कौन-कौन ये रेसिपी ट्राई करने वाले हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये लीजिए मेरी तरफ से आप सभी को मीठी मीठी रस भरी इमरती, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार है खाने में, तो ज़रूर ट्राई करना। तो फ़िलहाल तो मैं ट्राई कर लेती हूँ और ये सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी। दाल की इमरती किसको नहीं पसंद होती है, सभी को होती है और बहुत ही बढ़िया बनी है। तो चलिए मैं आ गई हूँ अभी वीडियो के एंड पर, मिलूंगी आप सभी से कल के एक और नए ब्लॉग में। आशा करती हूँ आप सभी को आज की मेरी रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए दोस्तों, bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.